Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत बहुत अच्छे से होंगे। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपके साथ कुछ rough and tough plant share करने वाली हूँ। ऐसे पौधे जिसे कि लगा के आप निश्चिंत होकर एक सुंदर garden बना सकते हैं। आपके पास देखरेख करने की समय नहीं है या फिर जानकारी नहीं है पौधे के बारे में, पौधा लगाने का शौक बहुत रखते हैं लेकिन यही सब कारण की वजह से आप पौधा नहीं लगा पाते हैं। तो आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होगी। अगर आप पौधा लगाना चाहते हैं तो जो पौधे आज मैं आपके साथ SHARE करने वाली हूँ इनको लगा के आप खूबसूरत garden बना सकते हैं। ये सारे ही पौधे बहुत ही कम केयर में ग्रो होंगे, एकदम से रफ एंड टफ होगा, जिससे कि किसी भी कंडीशन में आप रखिए आपका पौधा बहुत अच्छी तरीके से ग्रो होते रहेगा। तो चलिए देखते हैं कि कौन कौन से पौधे हैं जिसे कि हम लगा सकते हैं। इनमें से फ्रेंड्स सबसे पहला जो पौधा है वो है फ्रेंड्स ये पैंडनस का पौधा। पैंडनस का पौधे को फ्रेंड्स आप पॉट में लगा सकते हैं, हैंगिंग बास्केट में लगा सकते हैं। बहुत ही रफ एंड टफ प्लांट है, इसे indoor outdoor semi light area में हर कंडीशन में ग्रो कर सकते हैं। एक आध दिन पानी देना भूल भी जाते हैं तो भी ये पौधा खराब नहीं होता है, और अगर ओवर वाटरिंग भी हो जाती है तो भी ये पौधा खराब नहीं होता। एक आध पत्तियाँ आपको लगेगी कि खराब हो रही है लेकिन पौधा आसानी से खराब नहीं होता है। तो इस पौधे को आप लगा सकते हैं। इसकी बहुत अच्छी हैज बना सकते हैं, हैंगिंग बास्केट का एक रो बना सकते हैं, बहुत खूबसूरत लगता है। नेक्स्ट पौधा है फ्रेंड्स रियो। रियो एक रफ एंड टफ प्लांट होता है। रियो में ये दो तरह की वैरायटी आती है। एक आप यहाँ पे देख सकते हैं ये ग्रीन और पर्पल कलर का है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है ट्राई कलर, जिसमें दो तीन कलर मिक्स होता है। ट्राई कलर को फिर भी थोड़ी सी देखरेख करनी पड़ती है, थोड़ा सा पानी ज़्यादा होते ही ये पत्ते गलने लगते हैं और थोड़ी सी धूप ज़्यादा होते ही इसकी पत्तियाँ बर्न होने लगती है। लेकिन जो देशी वाली वेराइटी है, ये वाली जो रियो की रियो के पौधे हैं, इसे फ्रेंड्स बहुत ही आसानी से आप ग्रो कर सकते हैं। इसे धूप में भी ग्रो कर सकते हैं, आप शेड में भी ग्रो कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देखेंगे मैंने चंपा के पौधे के साथ इसे ग्रो कर रखा है और इसे आप हैंगिंग बास्केट में भी लगा सकते हैं, किसी ग्राउंड को कवर करने के लिए लगा सकते हैं, बड़े पॉट को कवर करने के लिए लगा सकते हैं। और साथ ही साथ फ्रेंड्स इसकी देखरेख बिल्कुल भी नहीं है, तो बहुत ही इजीली आप इस पौधे को अपने garden में ऐड कर सकते हैं। जड़ों के पास से फैलता है, इसलिए समय के साथ साथ ये बढ़ते रहता है। रूट डिवाइड करके आप बहुत सारे पौधे इसके बना सकते हैं। अगला पौधा है फ्रेंड्स ये चंपा का। चंपा का पौधा फ्रेंड्स एक बहुत ही खूबसूरत पौधा होता है, garden में हाइट देने के लिए बहुत अच्छा होता है और बहुत ही हार्डी पौधा होता है। ये पौधा पानी की रिक्वायरमेंट कम रखता है, इसलिए जब भी इस पौधे को लगाएं सैंडी सॉइल में लगाएं तो कभी भी ओवर वाटरिंग की दिक्कत नहीं होगी। तेज़ धूप को ये पौधा बर्दाश्त कर लेता है, इसलिए हाई टेम्परेचर में भी ये पौधा अच्छी फ्लावरिंग करता है, अच्छी तरीके से ग्रो करता है। ठंड के मौसम में भी जब टेम्परेचर बहुत ज़्यादा डाउन होता है तभी ये पौधा बिल्कुल टिका हुआ रहता है। इसकी पत्तियाँ सारी गिर जाती है क्योंकि उस टाइम ये पौधा डॉर्मेंसी में चला जाता है, लेकिन ये पौधा ख़राब नहीं होता। बाहर के मौसम आते ही फिर से हरा भरा हो जाता है, नई नई पत्तियाँ आने लगती है, फिर फूल आने लगता है। तो garden में एक अच्छी हाइट लेने के लिए और पौधे को इस पौधे के नीचे लगा के इस एक अच्छी सी शेडी एरिया प्रोवाइड करने के लिए आप इस पौधे को भी ऐड कर सकते हैं। बहुत ही हार्डी और रफ टफ प्लांट है, तो आप चंपा के पौधे को भी अपने garden में जरूर ऐड करिए। अगला पौधा आते हैं फ्रेंड्स हम कनेर में। कनेर का भी एक ऐसा ही, कनेर का पौधा भी एक ऐसा ही पौधा है जो कि बहुत ही रफ एंड टफ पौधा है। कटिंग से बहुत आसानी से लग जाता है, देखरेख बिल्कुल नहीं मांगता है। और ये प्रूव होता है जब आप कहीं बड़े शहर में जाएंगे तो आप देखेंगे कि डिवाइडर के रूप में ये रोड साइड एरिया में लगा हुआ रहता है, जिससे कि वहाँ कोई देखरेख भी नहीं करता है और ये पौधा बहुत अच्छे तरीके से ग्रो कर रहा होता है। तो फ्रेंड्स, ये एकदम से रफ एंड टफ प्लांट है, जिसे कि आप ज़रूर अपने garden में ऐड करिए, बिना देख रेख के आप अच्छे फूल इसे ले सकेंगे। अगला पौधा आता है फ्रेंड्स, ये हैज वाले पौधे। हैज वाले पौधे भी फ्रेंड्स बहुत ही रफ एंड टफ होते हैं। इसकी स्टेम में इतनी जड़ें बनने लगती है कि ये पौधा इजीली मरता नहीं है। एक आपके garden में आने के बाद फिर आप उससे बहुत सारे पौधे बनाते रहिए, आपके garden में ये फैलते रहेगा और आपका garden एकदम से हरा भरा खूबसूरत बना हुआ रहेगा। तो मिट्टी जब तैयार करें, मिट्टी पे ज़्यादा फोकस रखिए। मिट्टी अगर सही ढंग से तैयार होती है तो पौधा जल्दी ख़राब नहीं होता और बहुत अच्छी तरीके से ग्रो करता है। तो अल्ट्रानेंत्रा की जो ये वैरायटी है जिसे कि हम हैज के रूप में ग्रो करते हैं, तो इसे भी आप अपने garden में ऐड करके बहुत अच्छा सा खूबसूरत garden कम एफर्ट डाल के ग्रो कर सकते हैं, बना सकते हैं, तैयार कर सकते हैं। अगला पौधा आता है फ्रेंड्स ये वडेलिया का। वडेलिया का पौधा भी एक ऐसा ही रफ एंड टफ प्लांट है। इसकी स्टेम कहीं पे मिट्टी के संपर्क में आते ही ग्रो होने लग जाता है और बहुत अच्छी सी फ्लावरिंग इसमें इस तरीके से होने लगती है। ये पौधा आसानी से मरता नहीं है। अगर आप इसमें कभी पानी देना भूल जाएं तो ये पौधा हल्का सा सूख जाता है, हल्का सा पत्तियां इसकी गिरी गिरी सी होने लगती है, लेकिन जैसे ही पानी देंगे वैसे ही पौधा फिर से सही हो जाता है। तो बहुत ही रफ एंड टफ प्लांट है। थोड़ा सा पानी ज़्यादा होने पे भी इसकी पत्तियां एक आध पीली हो जाती है, लेकिन पौधा आसानी से नहीं मरता है। तो इस पौधे को भी आप अपने रफ एंड टफ प्लांट के लिस्ट में लगा सकते हैं। इस पौधे को आप हैंगिंग बास्केट में रफ एंड टफ प्लांट के लिस्ट में रख सकते हैं। इस पौधे को फ्रेंड्स आप हैंगिंग बास्केट में लगा सकते हैं या फिर किसी बड़े पॉट को कवर अप करने के लिए, जहां बहुत एक ही पौधा लगा रखे हैं तो उस पॉट को कवर अप करने के लिए भी आप इस पौधे को वो लगा सकते हैं। अगला जो रफ एंड टफ प्लांट में आता है वो है फ्रेंड्स ये पैनी और जिसे चाइनीज़ मनी प्लांट के नाम से भी जाना जाता है। ये थोड़ा मॉइस्चर लविंग प्लांट होता है। बिना छेद वाले गमले में लगाइए, थोड़ी सी मिट्टी डालिए और उसमें पानी भर दीजिए तो ये पौधा बहुत अच्छी तरीके से ग्रो होता है। मैंने तो गमले में लगा रखा है और मिट्टी भी मैंने सही ढंग से डाल रखी है। मैं इसकी मिट्टी का जो पानी लेवल है वो बनाए रखती हूँ, मॉइस्चर मिट्टी में बनाए रखती हूँ, इतना ही मैं इसकी देख रेख करती हूँ। बहुत फास्ट ग्रोथ करता है और कोई और एक्स्ट्रा केयर नहीं। अगर आप बिना छेद वाले गमले में लगाएंगे तो इसकी वो केयर भी नहीं करनी पड़ेगी जो मुझे करनी पड़ती है। ये एक एक्वेरियम प्लांट है जो कि बहुत आसानी से बिना देख रेख के बहुत ही ईजीली बिना एफर्ट डाले ग्रो कर सकते हैं और एक खूबसूरत garden बना सकते हैं। ये पौधा इंडोर आउटडोर दोनों जगह चल जाता है। बस पानी का हमें ध्यान रखना पड़ता है क्योंकि इसकी मिट्टी जो है हमेशा गीली सौगी कीचड़ जैसी बनी होनी चाहिए। अगला पौधा friends Mexican petunia. Mexican petunia भी एक ऐसा ही पौधा है जो कि बिल्कुल रफ एंड टफ प्लांट है। जब इसके फ्लावरिंग का सीजन आता है ये पौधा फ्लावरिंग करने लगता है। जब इसके फ्लावरिंग का सीजन नहीं रहता ये पौधा ऐसे ही हरा भरा ग्रीनरी हमारे garden में ऐड करते रहता है। बिना देख रेख के बहुत ही अच्छी सी फ्लावरिंग हम इस पौधे से ले सकते हैं। अगला पौधा है friends bougainvillea. Road divider area में या फिर road side area, road divider की तरह या रोड साइड एरिया में आप बोगनविला के पौधे बहुत देखेंगे जहाँ की बिल्कुल देख रेख नहीं होती है, फिर भी ये पौधा बहुत अच्छी तरीके से ग्रो करता है। उसका एक ही रीज़न है क्योंकि ये पौधा है बिल्कुल रफ एंड टफ, यानी इसकी देख रेख करिए ना करिए कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ये पौधा अपनी मस्त मौला होके अपने तरीके से ग्रो होते रहता है। समय पे फ्लावरिंग करते रहता है और समय पे खूबसूरती आपके garden में बिखेरते रहता है। तो इस पौधे को भी आप अपने garden में ज़रूर ऐड करिए, क्योंकि ये एक बहुत ही खूबसूरत rough and tough flowering plant में से एक है। कटिंग से बहुत आसानी से लग जाता है और कई सारे रंगों में आता है, इसीलिए आप अपने garden में इसको निश्चिंत होकर ऐड कर सकते हैं। Next rough and tough plant आता है फ्रेंड्स ये पर्पल हार्ट। इस पौधे की भी बिल्कुल देखरेख नहीं करनी पड़ती है। ज़्यादा पानी हो जाए तो कोई परेशानी नहीं, कम पानी हो जाए तो परेशानी नहीं। आप इसे फुल धूप में भी रख सकते हैं, सेमी लाइट एरिया में भी रख सकते हैं। थोड़ा सा पानी कम बेसी होने पे इस तरीके से कुछ पत्तियां इसकी सूख जाती है, अदरवाइज़ इसमें और कोई परेशानी नहीं होती है। तो इस पौधे को भी आप अपने garden में ऐड कर सकते हैं। इसी तरीके से फ्रेंड्स ये टैंगल हार्ट है। होने को तो ये सकुलेंट प्लांट है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा रफ एंड टफ प्लांट है। ये इसकी टहनी, छोटी सी भी टहनी अगर कहीं पे मिट्टी के संपर्क में आ जाती है तो वहीं से ये पौधा बन के तैयार हो जाता है। आपको पता ही नहीं चलेगा कब इसकी टहनी टूटी और मिट्टी के संपर्क में आया ये पौधा और नया पौधा बन गया। तो इतना ही इजी टू ग्रो प्लांट है। तो इसे भी आप अपने rough and tough plant list में रख सकते हैं। नेक्स्ट पौधा है friends jade plant. Jade plant भी एक ऐसा ही पौधा है जो कि बिल्कुल रफ एंड टफ प्लांट है। होने को तो सकुलेंट प्लांट है, इसे पानी की रिक्वायरमेंट कम चाहिए, लेकिन जैसे मैंने कहा पौधा लगाते वक्त अगर सबसे इम्पॉर्टेंट जो होता है मिट्टी, उस पर सबसे अच्छी तरीके से फोकस रखेंगे तो आपका पौधा कभी भी खराब नहीं होगा। यानी मिट्टी सही हुई तो पौधा आपका हर कंडीशन में भी ग्रो हो जाएगा, चाहे वो तेज़ धूप हो, चाहे ओवर वाटरिंग हो, चाहे ठंड हो। तो मिट्टी सही ढंग से रखिए। सकुलेंट प्लांट को ज़्यादा पानी की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, इसीलिए रेतीली मिट्टी बनाइए और उसको फ्रेंड्स ऐसे ही ग्रो होने दीजिए। मेरा ये पौधा धूप में भी बाहर टेरेस पे रहता है, तेज़ बारिश में भी ये टेरेस पे, खुले टेरेस पे रहता है और विंटर में भी खुले टेरेस पे रहता है। तो आप कंडीशन देख सकते हैं पौधा कितना ही खूबसूरत है। कोशिश रखिए इस पौधे को छोटे पॉट में लगाएं तो इस पौधे से कोई परेशानी आपको नहीं होगी और एकदम से रफ एंड टफ प्लांट है जो कि बहुत आसानी से आपके garden में साल दर साल चलते रहेंगे और आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। और इसके कटिंग से आप बहुत सारे बना सकते हैं पौधे। इस पौधे से फ्रेंड्स आप खूबसूरत टोपियारी बना सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं कितनी ही सारी टोपियारी मेरे पास मैंने बना रखी है, आगे भी ये प्रोसेस चलते रहेगा। तो इसकी टोपियारी बहुत खूबसूरत टोपियारी बनती है। तो ये भी एकदम से रफ एंड टफ प्लांट में से ही आता है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स ये कुछ पौधे हैं। इसके अलावा भी अभी और भी बहुत सारे पौधे हैं जो कि बहुत रफ एंड टफ होते हैं। आगे फिर मैं किसी वीडियो में आपके साथ और भी पौधे SHARE करूंगी, क्योंकि इस तरीके के पौधे लगाना हम सभी को पसंद होता है जो कि बिना देख रेख के चले या फिर जिन्हें हमेशा टाइम टाइम पे फर्टिलाइज़र देना ना पड़े, फिर भी वो अच्छी फ्लावरिंग करे, अच्छी ब्यूटी हमारे garden में ऐड करे। तो और भी पौधे मैं SHARE करूंगी आपके साथ आगे किसी वीडियो में। आज के लिए इतना ही। आई होप आज का ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रहा होगा और आपको काफ़ी पसंद आया होगा। थोड़ा भी अगर वीडियो आपको अच्छा लगे, आपके लिए यूज़फुल फील हो, तो आप एक लाइक ज़रूर करिएगा। मेरे चैनल में अगर आज पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को SUBSCRIBE भी करिएगा, साथ में बेल बटन भी दबाएं, जिससे कि आगे मैं जो भी वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अब अगले किसी वीडियो में नेक्स्ट किसी इंटरेस्टिंग सी जानकारी के साथ। Okay then bye.